इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एटल के सीम में रिचार्ज कैसे किया जाता है एटल अप्लिकेशन से यहां पे आपको 20 रुपिय से लेके 40 रुपिय तक कैस्वेक मिल जाएगा तो रिचार्ज करने के लिए एटल अप्लिकेशन को अपन करेंगे अपन करने के तो यहां पे देखिए 179 को रिचार्ज करना है तो 189 रुपिय का रिचार्ज करना है तो हम यहां पे किलिक करेंगे और किलिक करने के बाद यहां पे देख सकते हैं एटल मनी से अगर आप करते हैं एड मनी करके तो यहां पे अगर 189 का रिचार्ज करते हैं या 265 का रिचा 189 का रिचार्ज करने वाले हैं तो चलि हम यहां पर एड मनी पे हम क्लिक कर देते हैं तो यहां पर if you can आपको अगर पता नहीं है तो यहां पे forget emp करेंगे तो आपका बंजाब पर त्वेके स्वेट आप और यहां पर एंटर कर देते हैं और यहां पर राइट वाले इंसान बेकंट कर देंगे क्लिक करने के लाद यहां पर देख सकते हैं तो चलि हम यहां पर करने यहां पर प्रोसेस्जिंग होने के साथ साथ आपकाloe मेड मनी भी हो जाता है और यहां पर रिचार्ज भी हो जाता है इसके साथ साथ आपको 20 रुपिया का कैस्ट भी मिल जाता है जो कि आप यहां पर प्रोसेस में यह लगा हुआ है और यहां पर कुछ सेकेंड लगते हैं आपको यहां पर देख सकते हैं मेरा रिचार्ज सक्सेस तो इसी तरह से आप जो है रिचार्ज कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यहां पर 20 रुप्या भी दिखा रहा है लाल इसी तरह से आप एटल के माधियम से रिचार्ज कर सकते हैं आपको यहां पर कैस्ट बैक मिल जागा 20-40 रुप्या तक तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आएक लाइक किजिए शेयर किजिए अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बैला के दबाद दिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे